हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel IndiaOldDays में। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में पढ़ते हैं जैन धर्म से संबंधित एक प्रथा है सल्लेखना, उसके बारे में। तो सल्लेखना प्रथा क्या थी, सल्लेखना का अर्थ क्या होता है, इन सभी के बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जैन धर्म के सल्लेखना शब्द का जो अर्थ है उस उसका अर्थ होता है अच्छाई का लेखा जोखा करना। तो सल्लेखना शब्द ये दो शब्दों से मिलकर बना है, सत और लेखना। ठीक है, तो ये तो सल्लेखना शब्द का सामान्य सा अर्थ हो गया अच्छाई का लेखा जोखा करना। लेकिन जैन दर्शन में सल्लेखना शब्द का क्या अर्थ होता है, इसकी ये जो सल्लेखना है ये क्या था, इसकी क्या प्रक्रिया थी, इसका क्या महत्व है, तो इन सब के बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो चलिएगा, जैन दर्शन में सल्लेखना शब्द उपवास द्वारा प्राण त्याग के संदर्भ में आया है। ठीक है, तो जैन दर्शन में सल्लेखना शब्द है, इसका अर्थ होता है उपवास द्वारा प्राणों का त्याग। ठीक है, तो देखिएगा सल्लेखना के बारे में परीक्षा में कई बार पूछा जाता है कि सल्लेखना प्रथा क्या है, कौन से धर्म से संबंधित है, कौन से राजा ने इसके द्वारा अपना शरीर त्यागा था। ठीक है, तो इन सब के बारे में परीक्षा में एक नए क्वेश्चन पक्का आता है, तो आपको अच्छे से इसको समझना चाहिए। ठीक है, तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि कोई भी, जैसे कोई दुर्भिक्ष, वृद्धा वृद्धावस्था या कोई भी रोग हो, ऐसी स्थिति में व्यक्ति के एकदम से दुखी हो जाता है, वो एकदम से लाचार हो जाता है। वो इन सारी जो भी परेशानियां हैं, जो भी परिस्थितियां हैं, जैसे कोई बहुत ज़्यादा अकाल की परिस्थिति आ गई हो, या फिर वो वृद्धावस्था में हो, या फिर वो बहुत ज़्यादा रोग रोगग्रस्त हो कि भाई अब मेरे मेरे मैं इन परेशानियों का प्रतिकार नहीं कर सकता, मैं इनका सामना नहीं कर सकता, वो दुखी हो जाता है, उसको जीने की लालसा नहीं रहती है। तो वह क्या करता है ऐसी स्थिति में, वह है धर्म साधन के लिए, यानी मेरे शरीर को मैं ज़्यादा यातना ना दूं और भी लोग बाग मेरे को मेरे देखते हैं उनको भी मेरे मेरे लिए इतना ज़्यादा दुख ना हो, तो वो अपने शरीर का त्याग कर देता है। यही क्या होता है, सल्लेखना होता है। और सल्लेखना को दूसरे एक एक दूसरे नाम से भी जाना जाता है, वो है संथारा। ठीक है, तो सुखपूर्वक शोक रहित होकर मृत्यु का वर्ण करना ही क्या है? सल्लेखना है, ठीक है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि सल्लेखना सल्लेखना वह एक ऐसी अवस्था हो जाती है कि जैसे कोई अपनी मृत्यु को निकट जानकर अपनाए जाने वाल, वाली एक ये क्या है, जैन प्रथा है। इसमें व्यक्ति को जब यह लगता है कि वह मौत के करीब है तो वह खुद ही खाना पीना त्याग देता है, ठीक है। अब आपके मन में ये आ रहा होगा कि भाई खुद ही अपना वो खाना पीना त्याग देगा तो वो तो एक तरह से आत्महत्या हो गई, और जैन धर्म में आत्महत्या को तो महापाप माना गया है। लेकिन जैन धर्म ये भी तो कहता है कि शरीर को ज़्यादा यातना मत दो, ठीक है। तो संथारा है वह एक धार्मिक प्रक्रिया है, न कि एक आत्महत्या, ठीक है। इन सभी के बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो सल्लेखना को जीवन की अंतिम साधना भी माना जाता है, जिसके आधार पर व्यक्ति मृत्यु को पास देकर सब कुछ त्याग देता है। ऐसा नहीं है कि संथारा लेने वाले व्यक्ति का भोजन जबरन बंद करा दिया जाता है, ठीक है ना। आप सोच रहे होंगे कि भाई ज़बरदस्ती बंद करा दिया जाता है और फिर वो ख़त्म कहानी, ऐसा कुछ नहीं है। व्यक्ति को ये लगता है कि अब मेरे शरीर में जो भोजन जा रहा है वो डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, अब मेरा शरीर किसी लायक नहीं रहा, मैं एकदम से असहाय हो गया हूँ, अब मुझे संसार को त्याग देना चाहिए। यही क्या है, संथारा है, सल्लेखना है, ओके। संथारा में व्यक्ति को जब यह लगने लगता है कि अब मैं कमज़ोर हो गया हूँ, मेरा शरीर भोजन पचाने में निसहाय है, तो वह स्वयं ही धीरे धीरे भोजन कम कर देता है। अब देखिए जो दिगंबर जैन शास्त्री हैं वो कहते हैं कि जब कोई व्यक्ति समाधि लेता है तो उसको सल्लेखना कहा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर ये देखिएगा प्रश्न बन रहा है अच्छे से, तो इसको देखिएगा कि भाई दिगंबर जैन शास्त्री हैं वो समाधि की प्रथा को क्या कहते हैं, सल्लेखना कहते हैं, और श्वेतांबर साधना के जो लोग हैं वो समाधि की प्रथा को संथारा कहते हैं, ठीक है। ये आप थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान से पढ़िएगा। जैन धर्म एक प्राचीन धर्म है। इस धर्म में भगवान महावीर स्वामी ने जीवों और जीव जीने दो का संदेश दिया है। जैन धर्म में एक छोटे से जीव की हत्या भी पाप मानी गई है, तो आत्महत्या जैसा कृत्य तो महापाप कहलाता है। सभी धर्मों में आत्महत्या करना पाप माना गया है, लेकिन आम जैन श्रावक संथारा तभी लेता है जब डॉक्टर परिजनों को बोल देता है कि अब सब ऊपर वाले के हाथ में है, तभी यह धार्मिक प्रक्रिया अपनाई जाती है। इस प्रक्रिया में परिजनों की सहमति और जो संथारा लेता है उसकी सहमति हो तभी यह विधि ली जाती है। यह विधि छोटा बालक या फिर कोई स्वस्थ व्यक्ति नहीं ले सकता। इस विधि में क्रोध और आत्महत्या के भाव नहीं पनपते हैं। यह जैन धर्म की एक भावना है। इस विधि द्वारा आत्मा का कल्याण होता है, तो फिर यह आत्महत्या नहीं कही जा सकती, ठीक है।
ईस्वी पूर्व तीसरी सदी में सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य, जो मौर्य साम्राज्य के संस्थापक थे, ने श्रवण बेलगोला, जो कर्नाटक में स्थित है, चंद्रगिरी पहाड़ी पर सल्लेखना विधि द्वारा अपने शरीर को त्याग दिया था। ठीक है, अशोक के स्तंभ लेखों में भयंकर अपराधियों को भी ये प्रक्रिया अपनाने की व्यवस्था प्रशासनिक तौर पर की गई थी। अब देखिएगा सल्लेखना प्रथा की प्रक्रिया क्या होती है। तो ऐसा नहीं है कि संथारा लेने वाले व्यक्ति का भोजन जबरन बंद करा दिया जाता है। ठीक है, संथारा में व्यक्ति स्वयं धीरे धीरे अपना भोजन कम कर देता है। जैन ग्रंथों के अनुसार इसमें व्यक्ति को नियम के अनुसार भोजन दिया जाता है। जो अन्न बंद करने की बात कही जाती है वह मात्र उसी स्थिति के लिए होती है जब अन्न का पाचन असंभव हो जाए। इसके पक्ष में कुछ लोग तर्क देते हैं कि, अब देखिएगा कई एग्जाम्पल देते हैं इसका, जैसे कि आजकल क्या क्या होता है, यदि व्यक्ति ज़्यादा बूढ़ा हो जाए, ज़्यादा कमज़ोर हो जाए तो उसको हॉस्पिटल ले जाते हैं और वहाँ पे उसको वेंटिलेटर पे रख देते हैं और फिर एक दो दिन बाद में वो वैसे ही ख़त्म हो जाता है। ठीक है, अब क्या होता है कि जब वेंटिलेटर पे यदि कोई बीमार आदमी पड़ा है तो ना तो उसको कोई मिलने जा, जा, जा पाता है और ना ही वो क्या खुद होश में रहता है तो भगवान का नाम ले पाता है और वो ऐसे ही ख़त्म हो जाता है। अर्थात थोड़ा थोड़ा जी उसके अंदर चलता रहता है, उससे उसका शरीर ही तकलीफ में जाता है। उसको उसके जो परिजन लोग हैं वो भी बहुत ज़्यादा वो हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं कि बेचारा परेशान हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो जैनी है वो इन सब का इंतज़ार नहीं करते। वो क्या करते हैं, वो बोलते हैं कि ऐसी मौत से, ऐसे यूं मौत का इंतज़ार करने से तो बेहतर है संथारा प्रथा। ठीक है, तो धैर्यपूर्वक अंतिम समय तक जीवन को सम्मान के साथ जीने की कला ही संथारा प्रथा है। आधुनिक काल में सल्लेखना को राष्ट्रपिता गांधी जी, महात्मा गांधी जी तथा विनोबा भावे जी जैसे महापुरुषों द्वारा व्यापक समर्थन मिला। सल्लेखना को निष्प्रतीकारमण वैकुंठ भी कहा जाता है। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स, आज हमने यहाँ पे छोटा सा टॉपिक था जैन धर्म से संबंधित सल्लेखना, उसके बारे में पढ़ा। और जैन धर्म से संबंधित हमने पहले भी बहुत कुछ आपको पढ़ाया है। जो संपूर्ण जान, जितनी भी जानकारी है जैन बौद्ध धर्म से संबंधित, वो पूरी की पूरी एग्जाम के तरीके से आपके लिए बहुत यूजफुल है। तो बने रहे हमारे YouTube channel S T T P S W W YouTube dot com India old age पे। Facebook पे आप हमें लाइक करें, शेयर करें, Twitter पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं और WhatsApp पे आप हमारे ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़ सकते हैं ताकि आपको नए नए वीडियोस देखने को मिलें। धन्यवाद।